दीपक में माँ की कटार बनी है। माता काली ने कटार क्यों धारण की? जब राक्षस ने ये वरदान प्राप्त किया कि कोई स्त्री ही उसका वध कर सकती है, तब ब्रह्मा जी ने माता काली का रूप जो माता पार्वती है उनसे प्रार्थना की कि दारुण नाम का राक्षस है जिसका वध आप ही कर सकते हैं। तब माता पार्वती ने माता काली का रूप धारण किया। उन्होंने माता पार्वती ने एक अंश निकाला जो उनकी शक्ति थी। यह अंश एक चमकता हुआ तेज था। यह अंश देखते ही देखते भगवान शिव के नीलकंठ से होते हुए उनके शरीर में प्रवेश कर गया। फिर भगवान ने अपना तीसरा नेत्र खोला। इससे तीनों लोग भय से कांपने लगे और माता काली को उन्होंने शक्ति प्रदान की। माता काली की असीम शक्तियां मिली। विश्वकर्मा ने माता काली को कटार प्रदान की। ये ऐसी कटार प्रदान की कि जिसका प्रयोग कभी निष्फल नहीं जाएगा, क्योंकि विश्वकर्मा भवन निर्माण, अस्त्र निर्माण में देवताओं का सहयोग करते थे। ऐसे कर कर के सभी देवी देवताओं ने माता काली को अलग-अलग अस्त्र प्रदान किए, अपनी शक्तियां प्रदान की। दीपक में कटार अगर आपकी बन रही है, सामने आप देख सकते हैं ये आकृति है, इसमें कटार बनी हुई है, तो इसका क्या अर्थ है? माता काली जब अपना रौद्र रूप धारण करती है तब वो अपने सभी अस्त्र शस्त्रों को धारण करके वध करना शुरू कर देती है। जब माता काली किसी भगत पर खुश होकर आती है तो अपनी शक्तियां उसे प्रदान करती है, अपनी योगनियां और जोगनियां प्रदान करती है। माँ की बहुत सारी ऐसी सेविकाएं हैं जो माँ के साथ सदैव रहती हैं। कटार के बारे में कहा जाता है माता की सबसे प्रिय योगिनी है ये। माँ सदैव इसका प्रयोग करती हैं। अगर आपके पास माता काली की शक्तियाँ आने लगी हैं, उनके अलग-अलग रूप आने लगे हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा आपके दीपक में कटार बनी है, माता योगिनी कटार की शक्ति आपको प्राप्त हो गई है।
इनकी शक्तियाँ प्राप्त होने पर आपके शत्रु आपसे हारने लगेंगे। कोई भी कार्य आपका निष्फल नहीं होगा। जिस कार्य के लिए आप माँ को याद करेंगे, माँ उस कार्य को जरूर करके आएगी। माँ के साथ ऐसी ऐसी शक्तियाँ रहती हैं जो सदैव उनकी सेवा करती हैं, तो उनमें एक ये शक्ति भी विराजमान है। तो ऐसी आकृति बनना बहुत अच्छी है। अगर आप पर कटार की आकृति बन रही है तो माता जोगनी की आपको शक्ति मिलेगी। ये शक्ति आपके लिए कैसे कार्य करेगी? ये शक्ति आपके लिए जब आप कोई संकट आपके सामने आता है, किसी पर भूत प्रेत की बाधा है, काला जादू करवा रखा है, अगर वो व्यक्ति आपके सामने आता है, आपने उसके दुख दूर करने हैं, तो माता काली को याद करके उसके सर पर नींबू काटे और माता को कहें कि माँ इसका सारा का सारा जो नेगेटिविटी है उसको दूर करें। और उसके बाद आप माँ को भोग प्रदान करें उस व्यक्ति के नाम से। आप देखेंगे कि वो व्यक्ति बहुत जल्दी ठीक होना शुरू हो जाता है। देखो, एकदम हम किसी का संकट काटते हैं, संकट कट जाता है, पर उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें रह जाती हैं। कमजोरी, दिमागी रूप से उसको उस चीज़ को सहन करना कि हाँ मैं ठीक हो गया हूँ, इसलिए एक महीने की अवधि तो लगती ही लगती है। और अगर किसी का स्वास्थ्य बहुत कमज़ोर हो गया तो उसको छः महीने लग जाता है। संकट कटने के बाद भी लोगों को रहता है कि नहीं मेरे साथ कुछ बुरा हो रहा है। तो ये मत सोचो कि उनका संकट नहीं कटा है, संकट तो माँ ने काट दिया है। आपने माँ को भोग भी प्रदान कर दिया उस व्यक्ति के नाम से। बस अब उस व्यक्ति को ऊर्जा कितनी मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दरबार से अपना संकट कटवा लेते हैं, उसके बाद कोई पूजा पाठ नहीं करते हैं। अब आपको डेंगू हो गया, आप ठीक हो गए हो, तो अगर उसके बाद आप वही नॉर्मल खाना खा रहे हो या खाना ढंग से नहीं खा रहे हो या आप कोई अच्छा न्यूट्रिशन वैल्यू वाला भोजन नहीं कर रहे हो, तो आपकी रिकवरी जल्दी कैसे होगी। ऐसे ही नेगेटिविटी को जब आप किसी भगत के द्वारा कटवाते हैं, उसके बाद उसने अपना कार्य कर द, कर दिया है, अब आपकी बारी है कि आपने अच्छी ओरा को ग्रहण करना है। ये सदैव याद रखें, जिनमें कोई दिक्कत होती है उनमें स्थान बन जाता है।
उस स्थान को आपने भरना है, उस ऊर्जा को आपने भरना है अच्छी ऊर्जा से। शुरू में आप भजन कीर्तन सुने, उनके 24 घंटे जाप कर सकते हैं, माता माता आप माँ को पुकार सकते हैं। पर अगर आपने अपना संकट कटवा लिया, उसके बाद भी आप सोचते हैं कि नहीं मुझे पूजा पाठ करने की क्या ज़रूरत है, भगत जी ने जो करना था वो कर दिया है, तो आपने अपना कार्य छोड़ दिया, उन्होंने कर दिया है, और फिर आपको लाभ आधा मिलेगा। फिर आप ये कहना कि नहीं मुझे तो कोई लाभ नहीं मिला है। एक बच्चे को टीचर ने पढ़ना सिखा दिया है, अब उस बच्चे का काम है कि वो कितना उसकी प्रैक्टिस करता है, पढ़ता है, लिखता है या कार्य नहीं करता है। अगर आपके दीपक में कटार बन रही है तो माता की सबसे बड़ी जोगनी आपको प्राप्त हो गई है, जो हर चीज़ को काटते हुए निकलने की शक्ति रखती है। इस शक्ति को आप कैसे प्रयोग करेंगे? भूत पिशाच निकालने में, ऊपरी बाधाओं को दूर करने में, अगर किसी पर वशीकरण हुआ उसको काटने में, बहुत सारी चीज़ों को आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। पर इसका प्रयोग करते वक्त सावधानियां रखनी होंगी आपको कि आप जो भी कार्य करें वो माँ से पूछ कर करें, माँ की आज्ञा लेकर करें, और देखें सामने वाला जो व्यक्ति है वो उसका आप कार्य कर रहे हो, कार्य करने योग्य भी है कि नहीं है। कई लोग इतने पापी और दुष्ट होते हैं कि उनका कार्य भी नहीं करना चाहिए, इसलिए भक्तों को भी सावधान रहना चाहिए। अगर आपके दीपक पर कटार बनी है, कटार का मतलब है माँ की शक्ति मिल गई है, आपको अजीब सी ऊर्जा प्राप्त होगी। इस ऊर्जा में कईयों को सर में बहुत दर्द बन जाता है, सर घूमता रहता है, क्योंकि उस शक्ति को सहन करना आसान काम नहीं है। शक्तियों को सहन करने में ही लोग रह जाते हैं। और आप सभी यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो देखते हैं कि माता काली का संदेश आ गया है। हाँ, अगर आपकी कटार बन रही है तो माता काली का संकेत आ गया है, संदेश आ गया है कि बच्चे मैं तेरे साथ हूँ, आगे बढ़, अब तेरा कोई बुरा नहीं कर सकता है। ये संदेश सदैव वो देती हैं। बालाजी दरबार से जुड़कर आप बहुत सारी चीज़ें सीखें। रोहतक हरियाणा में दरबार लगता है, माता काली की भी पूजा की जाती है। बोलो जय श्री राम।